देखिए, Pappu Yadav पूर्णिया लोकसभा के अंतर्गत Rupauli विधानसभा में बड़ा खेला करने जा रहे हैं। Pappu Yadav को लेकर अब चर्चा है कि Bima Bharti को Pappu Yadav समर्थन करेंगे। वहीं Bima Bharti जो पूर्णिया लोकसभा सीट से आरजेडी की उम्मीदवार रही, जो Tejashwi Yadav Pappu Yadav को हराने के लिए चार दिन तक पूर्णिया में बैठे और अपना दरियादिली दिखाते हुए Pappu Yadav ने सारे तमाम शिकवे गिले को भूलकर अब Bima Bharti को समर्थन Pappu Yadav करने जा रहे हैं। इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ विश्लेषण काफी बेहतर करते हैं चंपारण उदय न्यूज के उदय जी जुड़ चुके हैं। क्या लग रहा है, पूर्णिया टू होने जा रहा है इस बार Rupauli विधानसभा में?
बहुत बहुत धन्यवाद हिमांशु जी सिंह जी की आपने हमको बोलने का मौका दिया।
जी।
देखिए, पूर्णिया हॉट सीट थी, हॉट सीट है, हॉट सीट रहेगी। देख रहे होंगे लोकसभा चुनाव में कि एक तरफ Tejashwi Yadav Bima Bharti को टिकट देते हैं, दूसरी तरफ निर्दलीय लड़ते हैं आपको Pappu Yadav, और तीसरी तरफ जेडीयू से संतोष सिंह कुशवाहा चुनाव लड़ते हैं।
हम्म। Pappu Yadav, संतोष कुशवाहा, हम्म।
तो उस तगड़ी फाइट में तीस हजार से ऊपर मतों से Pappu Yadav जीतने का काम करते हैं।
हम्म।
जानते हैं सीमांचल में Pappu Yadav के बिना किसी का पत्ता दाल गलने वाला नहीं है और दाल गलने वाला नहीं है।
दाल गलने वाले,
तो जिस Pappu Yadav के खिलाफ Bima Bharti चुनाव लड़ी, चुनाव लड़ी, देखा ना आप, चुनाव लड़ी, तेजस्वी हराने के लिए चार दिन कैंप किए ना, कोई फर्क नहीं पड़ा।
हाँ। हम्म, हम्म, हम्म। तेजस्वी हराने के लिए चार दिन तक बैठे थे। हाँ। हम्म।
और Pappu Yadav चुनाव जीत जाते हैं, जेडीयू के संतोष कुशवाहा चुनाव हार जाते हैं, और जेडीयू Bima Bharti जेडीयू के पूर्व विधायक और वर्तमान में प्रत्याशी Bima Bharti वो भी चुनाव हार जाती हैं।
Bima Bharti वो हार जाते हैं
वो तो वो तो रहा उस समय, उस समय नारा भी चला था पूर्णिया में, सलाम पूर्णिया, प्रणाम पूर्णिया, जोहार पूर्णिया, ये सब का नारा चला।
पूर्णिया में,
अब वहाँ पे लोकसभा चुनाव के बाद वहाँ विधानसभा का उपचुनाव हो रहा है, क्योंकि लोकसभा का चुनाव जेडीयू से विधायक से थी जब Bima Bharti, तो इस्तीफा देकर आरजेडी में गई थी, तो लोग सीट खाली हो गया।
हम्म। तो सीट खाली हो गया। हम्म।
तो जब सीट खाली हो गया तो वहाँ उपचुनाव होगा, और उपचुनाव होगा दस तारीख को।
अच्छा, तो विधायक का भी चुनाव लड़ रही है, सांसद के चुनाव हार गई था।
जानते हैं Pappu Yadav चाहते थे कि वहाँ नहीं लड़े, लेकिन Tejashwi Yadav जी राहुल गांधी से बात किए होंगे।
हम्म।
हमको लगता है जहाँ तक हमारा मान बता रहा है कि वहाँ जाएंगे आप, उनको Pappu Yadav से आप तेजस्वी जी बोले होंगे, कहे होंगे कि आप Pappu Yadav जी को समझाइए, आप Bima Bharti को भी कहे होंगे।
हम्म। हाँ, यही खबर हो रहा है। हम्म, जाकर मुलाकात कीजिए, शिकवा गिला दूर कीजिए।
Tejashwi Yadav मुलाकात करिए, अरे सोशल मीडिया पर शिकवा गिला दूर कीजिए। राजनीति में कोई किसी का दोस्त और दुश्मन नहीं होता है, जेने खीर होने फिर, माने हम लोग के देहात में कहावत है ना, जेने खीर होने फिर, और एक और बात आपको हम बता देते हैं, और वीडियो वायरल होने के साथ साथ गुलदस्ता लेकर देख रहे हैं, आराम से भेंट कर रहे हैं, जैसे लग रहा है कि उनके साथ कुछ हुआ ही नहीं है, लग रहा है ना।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
तो <clears throat> Pappu Yadav वहाँ के निर्विवादित रूप से वहाँ के सीमांचल के बहुत बड़े नेता बन चुके हैं, Bihar में एक निर्दलीय का ब्रांड बन चुके हैं। जिस तरह मनीष कश्यप एक समय Bihar में निर्दलीय का ब्रांड बने थे बेतिया में, उससे आगे निकल चुके हैं Pappu Yadav.
अच्छा, एक सेकंड आपको रोकेंगे कि आपको लग रहा है कि Tejashwi Yadav Pappu Yadav के सामने झुक गए हैं?
अब लगता है ऊँट पहाड़ के नीचे आया है, उनको मालूम हो गया है, समझे, कि Pappu Yadav के बगैर वहाँ पे हमारा दाल गलने वाला नहीं है।
हम्म हम्म नहीं है।
तभी ना Bima Bharti को संदेश देते हैं कि आपको दाल गलाना है तो जाके Pappu Yadav से मिलिए, राजनीतिक रूप से वहाँ अपना राजनीति बताना है।
और समर्थन भी करने जा रहे हैं Pappu Yadav.
और समर्थन ऐलान भी किया है ना, समर्थन देने का
अच्छा, तो सब कुछ भूल गए Pappu Yadav,
Video से तो वही प्रतीत हो रहा है ना।
मतलब सब कुछ भूल गए जो Tejashwi Yadav उनके हराने के लिए बयान तक दिए थे कि एनडीए को चुनिए नहीं तो आप इंडिया को चुन लीजिए, लेकिन महागठबंधन के निर्दलीय को मत चुनिए, यानी कि Pappu Yadav को मत चुनिए।
अच्छा, एक चीज आपको हम बताएं हैं, एक नीतीश कुमार का नाम सुने हैं ना, देखते हैं एक, एक तनी में चल जाते हैं भाजपा के तरफ, एक के तरफ चल जाते हैं आरजेडी के तरफ, माने महागठबंधन और एनडीए के तरफ आते जाते रहते हैं ना।
हाँ, एनडीए,
तो राजनीति में आपको शुरू में बताएं कि राजनीति में कोई किसी का दोस्त दुश्मन नहीं होता है। अगर आप भी मालूम चल जाए कि नेता लोग को कि ये रोड उखाड़ देने से हमारी सरकार बन जाएगा, तो रातें भर में पूरे देश का रोड उखड़ जाएगा।
हाँ,
हाँ, एकदम उखड़ जाएगा।
तो लग रहा है कि Pappu Yadav के सामने जाकर Bima Bharti कहीं ना कहीं इस बात को रखी होगी कि भाई आप हमारा समर्थन कीजिए Rupauli उपचुनाव में।
हाँ, ये तो ये तो फैक्ट अगर नहीं कहना रहता तो फिर उनका वीडियो वायरल क्यों हुआ?
हम्म
मैंने देख रहे हैं ना सोशल मीडिया पर या यूट्यूब पर, फेसबुक पर और टीवी पर, टीवी प्लेटफॉर्म पर भी, नेशनल टीवी पर भी फोटो चल रहा है, वीडियो चल रहा है कि Bima Bharti जाती हैं जे जेडीयू के पूर्व विधायक का, अभी वर्तमान में आरजेडी से जो सिंबल मिला हुआ Rupauli विधानसभा जहां दस तारीख को चुनाव है, और Pappu Yadav से मिलती है तो रिक्वेस्ट करने गई होगी ना।
हम्म
Tejashwi Yadav स्पष्ट रूप से निर्देश दिए होंगे।
अरे तो तेजस्वी अपने से कहने नहीं बात की है Tejashwi Yadav,
Tejashwi Yadav अपने आप से हो सकता है इसलिए कि वो नहीं चाहते हो किसी न किसी माध्यम से वो जाके बात करें कि Pappu Yadav से संबंध बना रहे, क्योंकि Pappu Yadav से संबंध नहीं बनेगा, बिगड़ेगा तो सीमांचल में विधानसभा 2025 का चुनाव जो होगा उसमें 30-40 को सीट इधर Pappu Yadav इधर उधर सीमांचल का जो भी इलाका हो उसमें वो इसको गड़बड़ करने का काम कर सकते हैं।
विधानसभा खराब हो जाएगी। हाँ, गड़बड़ा सब। अच्छा, Pappu Yadav सांसद बन गए, पहले के दिन सदन में सुने हैं किस तरीके से बीजेपी के सांसद को झाड़ दिए थे।
हम्म।
क्या कहे थे संसद में Pappu Yadav कि छह बार हम सांसद बने हैं, चार बार निर्दलीय बने हैं, तो तेवर Pappu Yadav का पहले से और बढ़ गया है।
हम्म हम्म। अच्छा सुनिए, एक और सोशल मीडिया पर एगो अथी चला था, देखे होइएगा, टीवी पर भी चला था, उन्होंने डॉक्टरों का एक्सरे का फीस, डॉक्टर का फीस, खून जांच का फीस, सभी का एक रेट अपना जारी किया था।
हाँ, सब
तो पूर्णिया में Pappu Yadav धारा भी चलता है।
हम्म।
अरे वहाँ पे कोई किसी को होता है तो एक सौ सौ नंबर डायल थोड़ी ये करता है, अस्पताल सरकारी, वहाँ Pappu Yadav को डायल करता है लोग।
हम्म।
Pappu Yadav से भले सरकार फैलिया जाएगा लेकिन Pappu Yadav नहीं फैलियाएगा। आप देखते होइएगा लगातार Pappu Yadav मोतिहारी में भी आते हैं, देखते हैं ना, तो कहीं घटना होती है पूरे Bihar में तो सबसे पहुंचने का और आर्थिक मदद भी देने का काम करते हैं।
मदद करें कहीं भी पूरे Bihar में। कोरोना काल में,
कोरोना काल में भी उन्होंने जो किया ये किसी से छुपी नहीं है।
पटना में जब बाढ़ आया था,
पटना में डिप्टी सीएम का घर जब डूब गया था उस समय का तत्कालीन डिप्टी सीएम दिवंगत नेता भाजपा के सुशील कुमार मोदी जी का, तो उनको भी निकालने के काम Pappu Yadav ही ने किया था, जिस समय सरकार की सिस्टम फेल हो चुकी थी।
हाँ। हाँ, इसीलिए Pappu Yadav को लेकर चर्चा तेज है।
हाँ, चर्चा तो बहुत तेज है। Pappu Yadav अब Bihar के राजनीति में भी एक धोरी बनते जा रहे हैं।
हम्म।
कोशी सीमांचल को लेकर, कोशी सीमांचल
अच्छा, Tejashwi Yadav को डर था कि यादव का दूसरा नेता मिल जाएगा, लेकिन अब तो जीत गए।
हो सकता है, हो सकता है तभी तो अच्छा अच्छा लोकसभा चुनाव में देखे ना, लोकसभा चुनाव में देखे कि नहीं देखे?
हम्म। इसीलिए ना हराने के लिए बेचैन थे। हम्म।
दर्शक जो देख रहे हैं, लोकसभा चुनाव में आप गए थे, वहाँ आप रिपोर्टिंग किए हैं, किए हैं ना रिपोर्टिंग।
हम्म हम्म।
तो एक चीज़ हमको आप बता दीजिए, Pappu Yadav जी वहाँ पर क्या कर रहे थे? सलाम पूर्णिया प्रणाम पूर्णिया कर रहे थे।
हम्म।
पहले मिलने का भी प्रयास किया, माननीय लालू यादव से जी से भी मिलने, टिकट Tejashwi Yadav से भी प्रयास किया।
टिकट मांगने गए।
जब टिकट नहीं दिया तो वो निर्दलीय खड़ा हुए, निर्दलीय खड़ा होने के लास्ट लास्ट तक इंडिया गठबंधन इंतजार करती रही कि Pappu Yadav अपना नामांकन वापस लेंगे और जेडीयू के Bima Bharti जो गई है आरजेडी उनका रास्ता साफ होगा, लेकिन वहाँ पे Pappu Yadav वहाँ पे नहीं लिए, अपना लिए न, नामांकन वापस नहीं लिए। और हुजूम भी आपने देखा होगा, आपने रिपोर्टिंग भी किया था वहाँ से, तो हम लोगों ने भी सोशल मीडिया और प्लेटफॉर्म के माध्यम से वीडियो पर भी देखा देखा हुआ था। तो Pappu Yadav अब बहुत प्रासंगिक बन चुके हैं Bihar के राजनीति के लिए।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो लगातार एक एक अपडेट हम आपको दे रहे हैं, Bihar Ek Soch पर बने रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।